Press the bell icon on the YouTube app and never
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है jai hind reactions पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट और एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे मशहूर पत्रकार Arzoo kazmi जी को, उनके स्पेशल गेस्ट होंगे Sajid Tarar साहब, जो कि एक जबरदस्त जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट हैं और खासकर भारत और पाकिस्तान के रिश्तों पे बहुत ही जबरदस्त नॉलेज रखते हैं। और ये दोनों आज बात करेंगे हमारे प्यारे देश भारत पे। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, इसे अंत तक देखें और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए इंपॉर्टेंट, इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहे। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत।
अमेरिका ने जो है वो भारत से जो बात की अपोजिशन लीडर्स को लेके, उसके ऊपर भी बात करेंगे और इसके अलावा गजा के ऊपर भी आपसे हम समझना चाहेंगे कि क्या चल रहा है वहाँ पे।
आरज़ू, जिससे मैं शुरू करना चाहूंगा वो सबसे पहले तो अमेरिका ने जो डिमार्श किया है अमेरिकन डिप्लोमेट को, ग्लोरिया बर्बेनिया को, उस पर बात करना चाहूंगा और जो इस वक्त स्टैंड लिया है उसके ऊपर भारत ने, वो मैं बात करना चाहूंगा। पिछले तीन चार दिनों से, बल्कि तीन चार दिनों से, तीन चार दिनों से तो ये अमेरिका का वाकया था, इससे पहले भी पिछले हफ्ते जर्मनी से भी आवाजें कुछ आई, फिर उनको भी जवाब दिया गया। अमेरिका भी पिछले दो तीन हफ्तों से कभी वो सी ए ए के हवाले से सिटीजनशिप, सिटीजनशिप एक्ट पे और कभी केजरीवाल पे जो है वो भारत को लेक्चर देने की कोशिश कर रहा है। और मैं बहुत खुश हूं कि इन्होंने डिमार्च किया, बल्कि जवाब भी दिया इसका। एक तो मैं दो वाकयात बताना चाहूंगा। एक तो जर्मनी ने आ, आ, सबसे पहले तो अमेरिका ने सिविल सिटीजनशिप सी ए ए के ऊपर जो तनकीद की कि हम वी आर वाचिंग इट, उसका जब जवाब दिया गया तो वो मैथ्यू मिलर जो स्टेट डिपार्टमेंट के स्पोक्स पर्सन हैं, he went on a back foot. लेकिन साथ ही अगले हफ्ते फिर दोबारा उन्होंने कह दिया कि केजरीवाल पे वी आर कंसर्न और सारा कुछ, जिसकी वजह से ग्लोरिया बर्बेनिया को बुला के 40 मिनट के लिए डिमार्च 40 मिनट की मीटिंग थी। और जब मीटिंग्स ये लंबी होती हैं तो उसमें ये अज्यूम किया जाता है कि डिसएग्रीमेंट्स हैं और अंदर फिर यहाँ क्लास ली जा रही है। तो इसमें जो दो चार नुक्ते मैं बताना चाहूंगा कि जो भारत की तरफ से जवाबन आए हैं। एक तो जर्मनी को कहा गया था भाई आप खुद अपनी right wing party, political party पे पाबंदियां लगाने के चक्कर में अपने खुद का भी पहले गिरेबान झांक ले। और उसके बाद अमेरिका को जो बताई गई है तीन चीजें, एक तो अबॉर्शन के हवाले से उन्हें बताया गया अमेरिका के हालात हैं, फिर उन्होंने बताया कि बॉर्डरों के ऊपर किस तरीके से आप अपने बच्चों को पिंजरों में बंद कर रखा है, और तीसरा डोनाल्ड ट्रंप साहब के हवाले से उन्होंने बताया कि किस तरीके से एस्टेब्लिशमेंट ने घेरा डाला हुआ है, पहले नब्बे से ज्यादा केसेस हैं उनके खिलाफ, वहां से अन अनइलेक्टेड रूलिंग एलीट जब इस उनको वैलेट से बाहर रखने में नाकाम रही है, फिर दूसरा अटैक किया गया है उनके ऊपर कि उनको फाइनेंशियली बैंकरप्ट किया जाए, उनको डिमोरलाइज किया जाए।
तीसरा जो इस वक्त मुल्क के जो प्रेसिडेंट हैं दर हकीकत ओबामा साहब आजकल परेशान हैं, पिछले एक हफ्ते में दो मीटिंग्स कर चुके हैं बराक बाइडन के साथ और उनको कंपेन एडवाइजरिंग एडवाइज कर रहे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप जीत रहा है, आए मिलके। अब यहाँ पे अफवाहें उड़ रही हैं वॉशिंगटन डीसी में कि किसी तरीके से उनको पकड़ लिया जाए, जेल में भेजा जाए ताकि वो डीमोरलाइज होकर इलेक्शन से बाज आ जाए। तो ये ये इसको आप खुद क्या कहते हैं, इसको जमहूरियत कहेंगे आप? एक सिटिंग प्रेसिडेंट कंजर्वेटिव अपने सपोर्टर्स को, रिपब्लिकन पार्टी के लोगों को कहता है कि ये होम ग्रोन टेररिस्ट हैं ये। और फिर उसके बाद जो आधा कंट्री डिवाइडेड है और जिस तरीके से 6 जनवरी के लोगों को पकड़कर 18-18 साल साल की सजाएं दी गई हैं, ये इनका जुडिशियल सिस्टम अपना काम कर रहा है जाके, अगर ये फिर भारत में पोके पोकिंग करें जाके। जर्मनी ने एतराज किया है और इन्होंने भी एतराज किया कि वही होप कि वहां पे जुडिशियल सिस्टम जो है काम कर रहा हो। भाई तुम्हें किस तरह पता है यहाँ पे जुडिशियल सिस्टम काम नहीं कर रहा? इतला अर्ज है कि नौ नोट नौ दफा उनको नोटिस भेजे गए कोर्ट में अपीयर होने के लिए, केजरीवाल भाईजान उसमें अपीयर नहीं हुए तो दसवीं दफा उन्होंने आके पकड़ा है। बल्कि यहाँ पे ये लोग ये भी बातें कर रहे हैं कि वो चाहते थे कि हीरो बने, जेल में जाए, अब वो जेल से इलेक्शन लड़ रहे हैं, वो चाहते थे ये सारा कुछ। दसवें नोटिस पे जाके पकड़ा गया और कंट्री के बेहतरीन वकील उनको मुयस्सर हैं और सारी कौम उनका मुकदमा देख रही है। तो ये दर हकीकत आज मैं जो जो बताना चाहूंगा कि अमेरिका जो है और ये वेस्टर्न सिविलाइजेशन जो कि अब थक चुकी है, बूढ़ी हो चुकी है, आउटडेटेड है और इनके बच्चे सारे नशों पे लगे पड़े हैं, ये इनकी पुरानी आदत है दुनिया को लेक्चर देना, दुनिया को बताना हम ही इंसानी हकूक के अलम्बरदार हैं, हम ही जमहूरियत के अलम्बरदार हैं। जरा इनसे पूछा जाए कि बत्तीस हजार फलस्तीनी मारे जा चुके हैं, असला आप सप्लाई कर रहे हो अभी भी फलस्तीन इसराइल को, आज भी पैसा उनको दे रहे हो, वहां इंसानी हकूक के कोई हालात नहीं है। वहां पे कितनी बेशर्मी है, यहाँ पे डबल स्टैंडर्ड है इनका। कश्मीर के बारे में, भारत के बारे में सारी बातें कर लेंगे कि इंसानी हकूक का, लेकिन जब चाइना के अंदर मुसलमान उधर उधर वीगर्स पे जाएंगे, दूसरी तरफ मुंह दूसरा कर लेंगे। तो फिर इसमें ये डबल स्टैंडर्ड है दर हकीकत वेस्टर्न सिविलाइजेशन का। इनको रोकने वाला, इनके आगे बात करने वाला क्यों नहीं है? क्योंकि दूसरे ममालिक जिस तरह पाकिस्तान है, जिस तरह मालदीप है, वो डॉलरों को डॉलरों में बिजी रहते हैं, इनके सामने बोलते नहीं हैं। अमेरिकन एम्बेसडर जो है वो पाकिस्तान में इस तरह ही घूमता है जिस तरह कभी ब्रिटिश वॉइस राय घूमता था वहां पे। तो मैं बहुत खुश हूं कि ग्लोरिया बर्बेनिया को बताया गया है कि मैडम पहले अपने गिरेबान में झांक लो और ये जमहूरियत जमहूरियत के लेक्चर किसी और को देना जाके, और ये जो अदालतों के चक्कर में पड़ना, पहले अपनी अदालतें देख लो काम कर रही हैं कि नहीं कर रही हैं। यहाँ पे जो न्यूयॉर्क के अंदर जो जो अटॉर्नी जनरल इस वक्त डोनाल्ड ट्रंप को वो ट्रायल कर रही है, उसके कंपेन का ये वादा था लोगों के साथ, मुझे इलेक्ट करो, मैं इसको अदालतों में घसीटूंगी। ये है अपनी अदालतें इनकी। और फिर इनकी अदालतों के हालात ये हैं कि जज सारे जो डेमोक्रेट और बराक ओबामा के अपॉइंटेड हैं, सिर्फ उन्हीं के पास केस लेके जाते हैं डोनाल्ड ट्रंप। और खुद डोनाल्ड ट्रंप ने फरमाया था कि अल कपोन जो कि शिकागो का बहुत बड़ा गैंगस्टर था, उससे ज्यादा केसेस हैं मुझ पर। ये केजरीवाल के लिए परेशान है। अंदाजा लगाएं कितना डबल स्टैंडर्ड है इन लोगों का।
सर इमरान खान के लिए भी परेशान है, इन्होंने इमरान खान के लिए भी तो स्टेटमेंट दिया था।
हाँ, नहीं नहीं नहीं, इमरान खान के लिए कोई परेशान नहीं, वो तो डॉलर ले रहे हैं अभी, डॉलर पे वो कहते हैं पांच पांच दस दस हजार डॉलर दे रहे हैं उनको। जिस तरीके से इस वक्त पीटीआई अमेरिका जो डॉलरों की बोरियों के मुंह खोल दिए हैं, वो तो कोई भी आरजू आप दे, मैं आपके नाम का करवा देता हूं यहां से, कि मुझे किसी कांग्रेसमैन से करवा देता हूं कि आरजू के लिए मैं बहुत परेशान हूं भाई, तो आप दें दस हजार डॉलर तो आपके लिए स्टेटमेंट दिलवा देता हूं। मैंने यही तो कहा था कि इनके इन, दुनिया ने लर्न किया है, ये जो हियरिंग हुई थी, एक तो दुनिया ने लर्न ये किया कि साइफर एक धोखा था जिसपे कौम को गलत ट्रक की बत्ती के पीछे लगा। दूसरा दुनिया ने देखा है कि पैसे दें तो ये सेनेटर और कांग्रेसमैन तोते की तरह बोलते किस तरह है, ये सीखा है। उस पर परेशान कोई नहीं है, परेशान अपना बॉर्डर नहीं देख रहे, उस पर क्यों नहीं, उस पर नहीं बात करते। ये यहां पे सारे माल्स बंद हो रहे हैं, पुलिस की शॉर्टेज है, जुडिशियल सिस्टम इस वक्त कोलैप्स कर चुका है, उस पर कांग्रेसमैन कोई नहीं बोल रहा है। अपने इंटरनल इश्यूज पे बिल्कुल नहीं बोलते। इन्फ्लेशन से दुनिया इस वक्त लोग क्रेडिट कार्ड अपने चार्ज करा के खाना खा रहे हैं, इतनी महंगाई है इस कंट्री के अंदर, उस पर तो कांग्रेसमैन नहीं बोल रहे।
मगर सर ये पाकिस्तान और ईरान की गैस पाइपलाइन प्रोजेक्ट पे भी बोल रहे हैं।
उसके लिए बहुत परेशान है, डॉलर लगे हुए हैं, डॉलर लगे। लेकिन उसमें जो अगली बात जो मैं खासकर दूसरे नंबर वाला जो इस वक्त इशू है, और दूसरा मैं केजरीवाल साहब की चीज बिल्कुल आपने सही फरमाया, इमरान खान के साथ ही कंपेयर करना चाह रहा था कि सात समंदर पार बैठ के ये जो इधर से बैठ के ये परेशान है लोगों के लिए, इनको चाहिए पहले अपने घर में देख लें कि हालात क्या है। सड़कें दो, जिस स्टेट में बैठा हूं मैं, यहां पे अभी पुल गिर गया है, सारी दुनिया ने देखा होगा। अगर वो पुल बना तो फिर मैं बात करूंगा। कल हमारे जो सेक्रेटरी बूटचिंग है, सेक्रेटरी ट्रांसपोर्टेशन, उन्होंने आके दो बातें की, मैं हैरान था। हारे हुए खिलाड़ी जिस तरह आते हैं ना, मैच हार के आते हैं, तो वो यही इस तरह की बात करें, मैं बयान बताऊंगा। उन्होंने कहा है कि ये बिल्कुल ना सोचा जाए कि पुल बड़ी जल्दी बन जाएगा, उन्होंने ये, और ये ना सोचा जाए कि ये सस्ता बनेगा। जब आप दौड़ लगाने से पहले ही अपनी शिकस्त तस्लीम कर लें तो फिर उसके लिए इस तरह के हारे हुए हारे हुए लोग, जिस तरह देखें आरजू, इस वक्त इनको बता दिया गया है यार कि तुम, ओबामा ने बिल्कुल सही तरीके से इस कंट्री को जो उनकी ख्वाहिश थी कि इस कंट्री को साउथ अफ्रीका बना दिया जाए, कीनिया बना दिया जाए, उन्होंने बना दिया successfully he has delivered it. उसकी वजह यह है, उसने इस कौम को बता दिया है कि तुमने काम नहीं करना, मैथ जो है वो रेसिस्ट है, हफ्ते में सिर्फ चार दिन काम किया करो, तीन दिन गांजा पिया करो, दमादम मस्त कलंदर और, और दम मारो दम करो जैसा। ये ये उसकी ट्रेनिंग थी और ये कर रहे हैं। उसकी वजह यह है कि आ, आप चले जाएं हार्वर्ड में, प्रिंसटन में, सिर्फ दो कौमें नजर आएंगी आपको पढ़ती हुई, भारतीय हैं या चाइनीज। यहाँ इनके बच्चे तो ना सेट कर सकते हैं, ना जी मैट कर सकते हैं, ना एल सेट कर सकते हैं, आ, कुछ।
दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह Arzoo kazmi जी और Sajid Tarar साहब का ये पूरा डिस्कशन और इनके पॉजिटिव एनालिसिस आपको काफी पसंद आए होंगे और इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा, जहां पे इन दोनों ने ना सिर्फ बात की हमारे प्यारे देश भारत के बारे में, बल्कि चर्चा की भारत की जो फॉरेन पॉलिसी है। जैसे कि हम देख रहे हैं वेस्ट के कुछ देश खासकर अमेरिका और जर्मनी हमारे देश के इंटरनल मुद्दों में टांग अड़ा रहे हैं, उसे देखते हुए भारत ने जर्मनी से लेकर अमेरिका को मुंह तोड़ जवाब दिया है। तो आशा करता हूं वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। हमें आपके कमेंट्स का इंतजार रहेगा। और एक बार फिर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम अपनी से लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।